गाइस सब्सक्राइब करो मरे चैनल इपांच माजन को बेल आइगन को प्रेस कर दो और और अल को प्रेस करो जिससे मैं अपने चैनल पर जो भी वीडियों सब्लोट करूँ उसकी अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच जाए है गाइस कैसे आप सब्सक्राइब आज की सुडियों में आपका बहुत बहुत स्वाग थे गाइस आपको याद होगा रिसिंट्ली सैंसन अपनी एम सीरीज में दो नाइफोन सैंसन गेलेक्सी एं थर्टी वन और एम ट्वेंटी वन को लांच किया है और अब सैंसन अपनी ए करते हैं इस वीडियो में और चलिए शुरू करते हैं तो गाइस ही आप देख सकते हैं एक रेंडर जो सैंसन गेलेक्सी एम इलेवन का रिसेंटली सामने निकल करा है साथी सपन की कुछ स्पेसिफिकेशन्स भी लीग हुई है इस रेंडर में आप क्लेरली देख सकते हैं कि इस फोन में होने वाला है प्लास्टिक का बॉडी बेट और थिकनेस की बात करें तो दोस्तों ये फोन का वजन रहने वाला है यहाँपर 197 ग्राम्स और थिकनेस की बात करें तो दोस्तों ये फोन आने वाला है 9.0 mm की थिकनेस के साथ में साते दोस्तों इस रेंडर में आप देख सकते हैं कि इस फोन में मिलने वाली एक पंचोल डिस्प्ले, स्क्रीन साइज की बात करें तो यहां पर आपको 6.4 इंचिस की एक IPS LCD डिस्प्ले देखने को मिलेगी, रिजोलुशन होगा यहां पर HD PLUS, तो इस फोन में हमें एक IPS LCD डिस्प्ले देखने को मिलेगी, सूपर प्रेटरी देखने को मिलेगी, तो अब्वियस सी बात है, हम पर हमें बेटरी वेकपी ज़्यादा देखने को मिलेगा, साथ ही आप अपने फोन की बेटरी को 15 वोट के Fast Charger से Fast Charger कर पाएंगे, कैमरा की बात करें तो दोस्तों यह फोन आने माला है, ट्रिपल रियर कैमरा से अब के साथ में, जहांपर प्राइमरी लेंस होगा 13 मेกा पिक्सल का, सेकेंडरी लेंस होगा 5 मेगा पिकसल का अदर अगर इंगल लेंस, और थर्ड कैमरा होगा 2 मेगापिक्सल का इकडेट सेंसर, फ्रंड कैमरा की बात करें तो दोस्तों इस phone में आपको एक पंच्छोल के अंदर 8MP का selfie camera देखने को मिल जाएगा तो guys यहाँ पर rear camera तो ठीक है लेकिन अगर front camera 13MP का होता तो काफी अच्छी बात थी प्रोसेसर की बात करें तो दोस्तों यह phone आने वाला snapdragon 450 के प्रोसेसर के साथ में अब guys यह snapdragon 450 प्रोसेसर है यह वेसे को मिल जाएगा remaining features की बात करें तो दोस्तों यह phone भी आने वाले triple card slot के साथ में जहां पर आप memory को 512GB तक expand कर सकते हैं security की बात करें दोस्तों इस phone में आपको rear mounted physical fingerprint scanner देखने को मिलेगा साथी face unlock भी देखने को मिल जाएगा RAM और storage की बात करें तो दोस्तों यह phone आ सकता है 3GB RAM और 32GB storage वाले base video के साथ में दोस्तों अब हम बात करते हैं आपर pricing की तो दोस्तों इस phone की pricing यहाँ पर 10,000 रुपे से कम ही रहने वाली है around 8,000 रुपीज से 10,000 रुपीज की price point में आपको देखने को मिल जाएगा launch की बात करें तो दोस्तों अभी तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 14th April तक lockdown लगा हुआ है तो यह phone आपको April month के 3rd या 4th week में इंडिया में देखने को मिल सकता है तो दोस्तों यह थी Samsung Galaxy M11 की complete details अगर यह phone 8-9,000 की price point पर launch होता है साथ ही मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए और bell icon को press कर दीजिए जिससे में अपने चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसकी update आप तक सबसे पहले पहुंच जाए मैं हुदी पांच और मैं मिलता हूँ आपसे हमारी अगली वीडियो में तिल देन बाबाई